तो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके ये अपने YouTube channel R1 GK study में। इस वीडियो में हम जानेंगे Samanya gyan 2023 के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों के बारे में जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। यदि किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। यदि हमारे चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एक, ओलंपिक पदक विजेता प्रथम भारतीय महिला कौन थी? इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, ओलंपिक पदक विजेता प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो ऑप्शन नंबर बी वाला कर्णम मल्लेश्वरी, याद रखेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न बार बार पूछे गए हैं। तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर दो, हिंदी के किस साहित्यकार ने अपना उपनाम सितारे हिंद रखा था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, हिंदी के किस साहित्यकार ने अपना उपनाम सितारे हिंद रखा था? ऑप्शन नंबर बी वाला राजा शिव प्रसाद, याद रखेंगे। हिंदी के साहित्यकार ने अपना उपनाम सितारे हिंद रखा था, तो किसने? राजा शिव प्रसाद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर तीन, भारत में सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला कौन सी है? भारत में सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है आपको अरावली, याद रखेंगे। अरावली भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है, बीबीआई है, इसे आप नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर चार, ठीक है फ्रेंड्स, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? तो ऑप्शन नंबर सी वाला उड़ीसा में, ठीक है फ्रेंड्स, कोणार्क का सूर्य मंदिर आपको उड़ीसा में स्थित है, इसे आप स्टार मार्क कर लें। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच, डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? ठीक है फ्रेंड्स, डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक हैं आपको ऑप्शन नंबर बी वाला जवाहरलाल नेहरू, याद रखेंगे फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर छः, निम्नलिखित में से कौन सा पानी का शुद्धतम रूप है? निम्नलिखित में से कौन सा पानी का शुद्धतम रूप है? तो ऑप्शन नंबर सी वाला वर्षा का पानी, ठीक है फ्रेंड्स, शुद्धतम रूप होता है आपको वर्षा का पानी, याद रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट सवाल है आपको क्वेश्चन नंबर सात, माचिस की तीली पर किसका मसाला होता है? माचिस की तीली पर किसका मसाला होता है? बीबीआई प्रश्न है। ऑप्शन नंबर ए वाला फास्फोरस का मसाला होता है, ठीक है फ्रेंड्स, माचिस की तीली पर। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर आठ, निम्न राष्ट्रपतियों में से किनका चयन निर्विरोध हुआ था? निम्न राष्ट्रपतियों में से किनका चयन निर्विरोध हुआ था? तो ऑप्शन नंबर बी वाला डॉक्टर संजीव रेड्डी का, ठीक है फ्रेंड्स, याद रख लेंगे, डॉक्टर संजीव रेड्डी का निर्विरोध हुआ था राष्ट्रपति के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर नौ, इनमें से कौन सा जैविक रूप से नष्ट नहीं होता है? इनमें से कौन सा जैविक रूप से नष्ट नहीं होता है? तो ऑप्शन नंबर डी वाला सीसा ग्लास, याद रखेंगे फ्रेंड्स, जैविक रूप से नष्ट नहीं होता है, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर दस, किसकी कार पर नंबर प्लेट नहीं होती है? इनमें से किसकी कार पर नंबर प्लेट नहीं होती है? तो ऑप्शन नंबर ए वाला राष्ट्रपति के कार पर नंबर प्लेट नहीं होती है, याद रखेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर ग्यारह, किस देश में सबसे ज़्यादा ट्रेन चलती है? किस देश में सबसे ज़्यादा ट्रेनें चलती है? तो ऑप्शन नंबर सी वाला जापान में सबसे ज़्यादा ट्रेनें चलती है, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर बारह, क्रिकेट का जन्मदाता कौन से देश को कहा जाता है? क्रिकेट का जन्मदाता कौन से देश को कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए वाला इंग्लैंड को, याद रखेंगे फ्रेंड्स, क्रिकेट का जन्मदाता है आपको इंग्लैंड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर तेरह, इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी वाला बेंगलुरु को इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से जाना जाता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर चौदह, विश्व का सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा है? विश्व का सबसे अधिक आबादी वाला शहर है आपको ऑप्शन नंबर बी वाला टोक्यो, याद रखेंगे फ्रेंड्स, टोक्यो विश्व का सर्वाधिक आबादी वाला शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? तो ऑप्शन नंबर बी वाला यमुना नदी के किनारे, याद रखेंगे फ्रेंड्स, यमुना नदी के किनारे आपको ताजमहल जो है स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर सोलह, भारत के प्रथम राष्ट्रपति का क्या नाम था? भारत के प्रथम राष्ट्रपति का क्या नाम था? तो ऑप्शन नंबर सी वाला डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, याद रखेंगे, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर सत्रह, येन किस देश की आधिकारिक मुद्रा है? येन किस देश की आधिकारिक मुद्रा है? तो ऑप्शन नंबर सी वाला जापान का, याद रखेंगे फ्रेंड्स, येन आपको जापान की आधिकारिक मुद्रा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, किस वेद में सबसे प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में जानकारी दी गई है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, किस वेद में सबसे प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में जानकारी दी गई है? तो ऑप्शन नंबर ए वाला ऋग्वेद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर उन्नीस, प्लासी के युद्ध के बाद डैश को बंगाल का नवाब बना दिया गया था। प्लासी के युद्ध के बाद डैश को बंगाल का नवाब बनाया गया बनाया गया था, इनमें से किसको? तो ऑप्शन नंबर बी वाला मीर जाफर को, याद रखेंगे मीर जाफर को प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल का नवाब बनाया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर 20, आगरा में स्थित आराम बाग का निर्माण निम्न में से किसने करवाया था? आगरा में स्थित आराम बाग का निर्माण निम्नलिखित में से किसने करवाया था? तो ऑप्शन नंबर डी वाला बाबर ने आगरा में आराम बाग का निर्माण करवाया था। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर 21, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने मैनपुर सैनिक स्कूल का नाम किसके नाम पर रखा है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने मैनपुर सैनिक स्कूल का नाम किसके नाम पर रखा है? तो ऑप्शन नंबर डी वाला जनरल बिपिन रावत के नाम पर उत्तर प्रदेश राज्य के मैनपुर सैनिक स्कूल का नाम रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको क्वेश्चन नंबर 22, विश्व का प्रथम पुस्तक मुद्रित करने वाला देश कौन सा है? विश्व का प्रथम पुस्तक मुद्रित करने वाला देश है आपको चीन। याद रखेंगे, सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट प्रश्न थे जो एग्जाम में बार-बार पूछे गए हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि हमारे चैनल पे पहली बार हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।